CNBC Awaaz पर आप देख रहे हैं कमाई का अड्डा। भारतीय बाजारों में आज शुरुआत मजबूती के साथ जरूर हुई। एक और सत्र था जब हम बाईस पाँच सौ तक पहुंचे, लेकिन ऊपरी लेवल से मार्केट कर रहा है, आ, मुनाफा वसूली दिखाने लगा है। तो आज कंसोलिडेशन जो दिख रहा है वो करीब चौबीस चार सौ के आसपास नजर आ रहा है। एक समय ऐसा था कि उस लेवल को हमने टेस्ट जरूर किया, लेकिन देखते हैं आखिरी एक घंटे में, डेढ़ घंटे में यहाँ से कुछ रिकवरी आती है या नहीं। Nifty ही नहीं, Nifty Bank पर भी दबाव, लेकिन मिड कैप्स कर रहे हैं out perform. Veeru, good afternoon, बताइए 400 के आसपास थोड़ा सा थमने की कोशिश, ये इंपॉर्टेंट लेवल है आज क्लोजिंग के लिहाज से।
हम्म बिल्कुल Harshita, good afternoon Harshita, let's hope for the best कि ये आखिरी के डेढ़ घंटे ट्रेडर्स के लिए स्विंग के लिहाज से बेहद शानदार रहे। आपने ये बाईस चार सौ की ट्रेजेक्टरी का जिक्र किया हर्षिता। सुबह इसी मंच पर जब आप और मैं मॉर्निंग कॉल में मौजूद थे, वो जो एफ I S के स्टैट्स थे और जिसमें कॉल राइटिंग और पुट राइटिंग के करीब करीब एक लाख अस्सी हज़ार कॉन्ट्रैक्ट और दो लाख दस हज़ार कॉन्ट्रैक्ट, वो जो एडिशंस थे वो कंप्लीटली ये बात रिफ्लेक्ट कर रहे थे कि हमें लास्ट सीरीज के आखिरी दिन और नई सीरीज के पहले दिन जो थ्रस्ट मिला, एक एडवांटेज मिला शॉर्ट कवरिंग का, उसके बाद इंडेक्स माइट भी एक कंसोलिडेशन के फेज में चला जाए। सुबह बात भी हुई थी, मेरी स्ट्रेटेजी की तीसरी लाइन में क्लियरली मेंशन था a consolidation is due, but still याद रखिएगा इस कंसोलिडेशन के फेज में जहां पुट राइटर्स बाईस तीन सौ पे स्ट्रांगली विजिबल हैं, इंट्राडे में बाईस चार सौ पे भी विजिबल हैं और कॉल राइटर्स प्लेस्ड हैं बाईस पाँच सौ पे। मेरी अप्रोच क्लियर कट यही थी मॉर्निंग में भी कि as of now please resistance की प्लेट लेके आइएगा। एज ऑफ नाउ 381, 325 किसी भी ट्रेड को पिक करने का ये और इससे 5-10 पॉइंट का ऊपर का जोन जो क्लस्टर है वो ट्रेड को पिक करने का सबसे वाजिब क्लस्टर होगा। और 490, 531 मैं उन सभी ट्रेड्स को जो कि लोअर क्लस्टर पे लूंगा एग्जिट कर जाऊंगा। सुबह से दो तीन पुल बैक मिले हैं हर्षिता इस जोन से, और मैं आपको इस वक्त के स्टेट से थोड़ा सा वाकिफ कराता हूं। दरअसल आज कुछ दिग्गज आईसीआईसीआई बैंक, आज एल एंड टी बैकफुट पे आके खड़े हो गए हैं, आज रिलायंस बैकफुट पे आके खड़ा हो गया है, तो मोमेंटम आज थोड़ा सा लॉस्ट हुआ। ये देखिए आपकी स्क्रीन पे, और ये तीनों ही स्टॉक्स पिछले लगभग 10 दिन में काफी स्ट्रॉन्ग मोमेंटम में थे, लेकिन मोमेंटम लॉस्ट हुआ है। लेकिन याद रखिएगा ये बहुत अच्छे और एग्रेसिव स्टॉक्स थे, इनमें कूलिंग ऑफ हुई है, कोई नेगेटिव व्यू नहीं है यहाँ पर। अब आएंगे आपकी स्क्रीन पे स्ट्राइक्स, जरा स्ट्राइक्स को देखिए। और कल बैंक Nifty की एक्सपायरी होगी, परसों Nifty के वीकली कॉन्ट्रैक्ट की एक्सपायरी होगी। पोजिशनिंग Nifty पर ऑप्शन राइटर्स की कैसी, उसको देखते हैं। आपकी स्क्रीन पे क्लियरली विजिबल है कि एज ऑफ नाउ बाईस पाँच सौ एक बहुत ही बड़ा सप्लाई क्लस्टर और एग्जिट जोन बन रहा है इंडेक्स ट्रेडर के लिए। आज सबसे बड़ी कॉल राइटिंग वहीं पे तिरपन लाख का यहाँ पे ओ एडिशंस, आउटस्टैंडिंग ओआई करीब करीब 1.27 सीआर हो चुका है, जो कि 490 और 520, 526 एक एग्जिट जोन है, इस बात को रिफ्लेक्ट करता है। बट एक और चीज, आप इंट्राडे में देखिए देखिए कल की पोजिशनिंग थी बाईस तीन सौ। एक लंबे अंतराल के बाद यूएस मार्केट्स की ओपनिंग थी, उसको गेस करने के लिए, उसको एक रूम देने के लिए बाईस तीन सौ पुट राइटिंग थी, बट आज हर्षदा राइटिंग है बाईस चार सौ पे। तो मेरा पॉइंट वही रहेगा। अगर आपने मेरे पॉइंट के ऊपर यानी 380, 88, 90, 95 के जोन में ट्रेड लिया है तो कमिटेड रहिए। इस ट्रेड पर हर्षदा 325 और 310 तक का रिस्क लेना पड़ेगा। वैल्यू एट रिस्क तो रखनी पड़ेगी इतने, बट मैं अभी कोई शॉर्टिंग की अप्रोच नहीं रख रहा हूँ। अभी भी Nifty पे इंट्राडे लॉन्ग और पोजिशन लॉन्ग होल्ड करना है। हर्षदा।
जी हाँ, ये फिलहाल आपके लिए ओवरऑल सिचुएशन मार्केट की उभर कर आ रही है। ऊपरी लेवल से थोड़ा बहुत मुनाफा वसूली का दबाव आया ज़रूर है। चलिए आपके लिए कुछ ट्रेंडिंग काउंटर्स लेकर आएंगे। उससे पहले वीरू, Nifty Bank 47,500 और सुबह में 700 तक पहुंचे थे। आज मैं देख रही हूँ आईसीआईसीआई गया, कोटक गया, इन सब की तरफ से दबाव बन रहा है। बस एचडीएफसी का ही सहारा है, वो खींच पाएगा क्या आज बैंक एक्स की एक्सपायरी के दिन आ, या फाइनेंशियल सर्विसेज की एक्सपायरी के दिन पूरे इंडेक्स को?
हर्षदा, मेरे लिए एचडीएफसी बैंक ही काफ़ी है। और आपको याद होगा एक दिन हर्षदा लगभग जनवरी का महीना था, ऐसे ही कुछ हुआ था, अकेले एचडीएफसी बैंक पारी को संभाल के ले गया था। देखिए एचडीएफसी बैंक, एसबीआई, ये दोनों कंट्रीब्यूटर्स हैं और आईसीआईसीआई बैंक प्रेशर प्रोवाइडर है इस वक्त। मैं हर्षदा कल भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग व्यू रख रहा था बैंक Nifty के ऊपर, क्योंकि हमें कल क्लोज मिला था सैंतालीस पाँच सौ के ऊपर। आज मेरी अप्रोच यही थी कि any dip towards base one, base one लिखा आइएगा स्क्रीन पे, इट्स फोर्टी सेवन थ्री टेन। आज थ्री थर्टी, थ्री फोर्टी की ट्रेजेक्ट्री मेरे ख्याल से लोवेस्ट ट्रेजेक्ट्री थी, उसको बाय कीजिएगा। और क्लियरली मेंशन था हर्षदा, एक पॉइंट है हायर Levels पे, जब तक उसके ऊपर हम टेन मिनट्स स्पेंड ना कर देना, फर्दर स्विंग टुवर्ड्स forty seven nine thirty four nine hundred possible नहीं है। लेके आइए वो पॉइंट क्या था, इट वाज सिक्स सेवन वन, छः सौ इकहत्तर। आज का हाईएस्ट क्लस्टर ऑलमोस्ट हर्षदा यही है। बट मैं अभी भी एचडीएफसी बैंक और उसके फिफ्टी डे की ट्रेजेक्ट्री के ऊपर ट्रेड करने के जो का, का जो आई थिंक का बिहेवियर है ना, उसको रिस्पेक्ट दूंगा हर्षदा। आपकी स्क्रीन पे छह स्ट्राइक्स आएंगी और ये छह स्ट्राइक्स एग्जैक्टली यही रिफ्लेक्ट कर रही हैं कि as of now put writers इस बात को लेकर कन्विंस्ड हैं कि एचडीएफसी बैंक द्वारा जनरेटेड ये थ्रस्ट Nifty Bank को ऊपर ले जाएगा। आप अपनी स्क्रीन पे जरा सैंतालीस चार सौ, तीन सौ, दो सौ की रेंज में हो रही पुट राइटिंग को देखिए। सैंतालीस छः सौ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे बाइंग है कॉल में और अड़तालीस हजार पे एक बड़ा आउटस्टैंडिंग वाई खड़ा है सैंतीस लाख का। तो मैं फिर उसी पॉइंट पे आऊंगा, डिप मिले बार बार बेस वन के आसपास Nifty Bank को बाय कीजिएगा, अभी भी लॉन्ग है तो रखिएगा। सिक्स सेवेंटी वन पे अपने ट्रेड को बार बार जाके एक बार बुक करिए, बट अगर आप सिक्स सेवेंटी वन के ऊपर थोड़ा टाइम स्पेंड करते हैं तो नाइन थर्टी की ट्रेजेक्ट्री आपके लिए खुल जाएगी। हर्षदा।
चलिए आप फटाफट।